मेरा नाम डॉक्टर श्रवण कुमार है तथा मैं J. N. College Dhurwa में एचओडी के रूप में पदस्थापित हूँ। आज मैं आप लोगों को बीकॉम फर्स्ट सेमेस्टर की क्लास में सीसी वन Financial accounting में रॉयल्टी चैप्टर पर अपना लेक्चर दूंगा। इस चैप्टर के अंतर्गत फाइव टर्म यूज होते हैं। First term royalty, second term landlord, third term lessee, fourth term minimum rent तथा फिफ्थ टर्म शॉर्ट वर्किंग। लैंडलॉर्ड वह व्यक्ति होता है जो अपनी अचल संपत्ति जैसे land, mines, oil well, books या अन्य कोई संपत्ति जिसको वह स्वयं उपयोग नहीं कर सकता है और उसे उपयोग करने का अधिकार दूसरे व्यक्ति को कुछ शर्तों के आधार पर तथा निश्चित किए गए किराए पर देता है ताकि वह उस संपत्ति को उपयोग करने के पश्चात एक निश्चित राशि निर्धारित अवधि तक भुगतान करेगा। लेसी वह व्यक्ति होता है जो लैंडलॉर्ड से उसकी संपत्ति को उपयोग करने का अधिकार निर्धारित शर्तों पर तथा निर्धारित किराए पर प्राप्त करता है। यह लैंडलॉर्ड को किए गए एग्रीमेंट के अनुसार प्रत्येक वर्ष या प्रत्येक छः माह पर या प्रत्येक तीन माह पर राशि का भुगतान करता है। रॉयल्टी रॉयल्टी वह राशि होती है जो लेसी द्वारा किए गए उत्पादन के आधार पर निर्धारित की जाती है और उसका भुगतान लैंडलॉर्ड को किया जाता है। यह दोनों के आपसी समझौते के अनुसार निर्धारित होती है। मिनिमम रेंट लैंडलॉर्ड लेसी को अपनी संपत्ति को उपयोग करने का अधिकार देते समय यह निश्चित करता है कि यदि प्रोडक्शन निश्चित सीमा से कम होगा तो ऐसी स्थिति में वह लेसी से न्यूनतम किराया लेगा और यदि प्रोडक्शन न्यूनतम किराए से ज़्यादा होता है तो वैसी स्थिति में वह रॉयल्टी की राशि लेसी से या पट्टाधारी से लेगा। शॉर्ट वर्किंग यदि रॉयल्टी की राशि मिनिमम रेंट से कम होती है तो अंतर की राशि को शॉर्ट वर्किंग या लघुकार्य की राशि कहेंगे। यह राशि लैंडलॉर्ड के लिए प्रॉफिट होती है तथा लेसी के लिए लॉस होती है। एग्रीमेंट करते समय लेसी भी लैंडलॉर्ड के सामने अपनी कुछ शर्त रखता है कि यदि रॉयल्टी की राशि मिनिमम रेंट से कम होगी तो वह शॉर्ट वर्किंग की राशि देगा, लेकिन यदि रॉयल्टी की राशि मिनिमम रेंट से ज़्यादा होगी तो वह इस सरप्लस को आगे आने वाले वर्षों में रिकूप करने का अधिकार रखेगा। शर्तों के अनुसार यदि रिकूप करने का अधिकार प्राप्त हो जाता है तो वह शॉर्ट वर्किंग की राशि को रिकूप करेगा और निर्धारित अवधि के पश्चात यदि शॉर्ट वर्किंग की राशि रिकूप नहीं होती है तो ऐसी स्थिति में उस शॉर्ट वर्किंग की राशि को वह प्रॉफिट लॉस अकाउंट में ट्रांसफ़र कर देगा। अब इस चैप्टर में हम लोग कोई भी प्रॉब्लम सॉर्ट करते समय एक एनालिटिकल टेबल बनाएँगे जिसमें 10 कॉलम होते हैं। First column year of production, second column production, third column royalty, fourth column minimum rent, fifth column short working, sixth column surplus, seventh column short working recoup, eighth column amount paid to landlord, ninth column short working unrecouped short working transfer to profit and loss account, and tenth column every year royalty transfer to profit loss account. Analytical table को काफ़ी सावधानी पूर्वक बनाना चाहिए, क्योंकि यह टेबल बनाते समय यदि किसी प्रकार की कोई मिस्टेक हो जाती है तो प्रॉब्लम का सॉल्यूशन गलत होगा। इसमें हम लोग शॉर्ट वर्किंग के कॉलम पर ज़्यादा ध्यान देंगे। एनालिटिकल टेबल बन जाने के पश्चात लैंडलॉर्ड अपनी पुस्त लैंडलॉर्ड तथा लेसी अपनी पुस्तक में निम्नलिखित जर्नल एंट्री तथा लेजर बनाते हैं।
जर्नल एंट्री बनाते समय लैंडलॉर्ड और लेसी के सामने थ्री कंडीशंस होती है। First condition, when royalty is less than minimum rent, following entry will be made in the book of lessee. Royalty account DR, short working account DR to landlord account, being royalty earned and short working to be paid to the landlord. Landlord account DR to bank account, being amount paid to landlord. Third entry, profit and loss account debtor to royalty account, being the amount of royalty transferred to profit and loss account. Second condition, when royalty is equal to minimum rent, the following entry will be made. Royalty account debtor to landlord account, being the royalty earned and payable to landlord. Landlord account debtor to bank account, being the amount paid to landlord. Profit and loss account debtor to royalty account, being the amount of royalty transferred to profit and loss account. When royalty is more than minimum rent and right of short working kept with lessee, royalty account debtor to landlord account, being royalty earned. Landlord account debtor to bank account to short working account, being amount paid to landlord and excess amount of short working recouped. Profit and loss account debtor to royalty account, being the amount of royalty transferred to profit and loss account. यदि शॉर्ट वर्किंग को रिकूप करने का अधिकार लेसी के पास समाप्त हो जाता है तो ऐसी स्थिति में जिस वर्ष शॉर्ट वर्किंग का अधिकार समाप्त होता है उस वर्ष में वह अनरिकूप्ड शॉर्ट वर्किंग को प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में ट्रांसफर कर देता है और उसके लिए निम्न एंट्री होगी। Profit and loss account debtor to short working account, being unrecouped short working transfer to profit and loss account.
प्रॉब्लम सॉल्व करते समय उपरोक्त जर्नल एंट्री बनाने के पश्चात लेसी अपने बुक में निम्नलिखित लेजर ओपन करता है। First royalty account, second short working account, third landlord account, fourth bank account, fifth profit and loss account. यदि नेसेसरी लेजर ओपन करने के लिए कहा जाए तो ऐसी स्थिति में केवल royalty account, short working account और लैंडलॉर्ड अकाउंट ही बनाना चाहिए। प्रॉब्लम सॉल्व करते समय सबसे ज़्यादा ध्यान शॉर्ट वर्किंग अकाउंट बनाते समय देना चाहिए, क्योंकि रॉयल्टी अकाउंट में कोई बैलेंस नहीं होता है और न ही लैंडलॉर्ड अकाउंट में कोई बैलेंस होता है। यदि बैलेंस होता है तो केवल शॉर्ट वर्किंग अकाउंट में जो शॉर्ट वर्किंग रिकूप नहीं हुआ है और जिसको रिकूप करने का अधिकार अभी लेसी के पास होता है। कभी-कभी रॉयल्टी में रॉयल्टी अकाउंट बनाते समय फैक्ट्री में स्ट्राइक्स हो जाती है और वैसी परिस्थिति में लेसी के सामने यह समस्या आती है कि वह मिनिमम रेंट कितना देगा। यहाँ पर प्रारंभ में ही एग्रीमेंट करते समय ही लैंडलॉर्ड और लेसी यह निर्धारित कर लेते हैं कि यदि स्ट्राइक होगी तो या तो मिनिमम रेंट प्रोपोर्शनेट होगा या मंथ वाइज डिडक्ट हो जाएगा और उस अमाउंट से रॉयल्टी को कंपेयर करके अमाउंट लेसी लैंडलॉर्ड को देगा। Thank you.